हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे मोशन के कुछ और टाइप ऑफ इक्वेशंस की। तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखें। इसमें सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि गुरुत्व बल क्या होता है। आपने देखा होगा कि जब कोई बॉडी ऊपर की तरफ फेंकी जाती है या ऊपर से छोड़ी जाती है, दोनों केसेस में वो नीचे ही आती है, मतलब एटलीस्ट उसको पृथ्वी पर ही आना होता है। लेकिन क्यों? आप इसको जान भी रहे होंगे, नाइन्थ क्लास में आप पढ़ चुके हैं। पृथ्वी एक बल आरोपित करती है उस पर, जिसे हम गुरुत्व बल कहते हैं। क्या कहते हैं? गुरुत्व बल। मान लीजिए ये यम द्रव्यमान की कोई बॉडी है, तो पृथ्वी इस पर नीचे की ओर एक बल लगाती है, F is equal to M G. यही बल आपका क्या है? गुरुत्व बल। हालांकि न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण का नियम जो आप पढ़े हैं नाइन्थ क्लास में, वो 11th क्लास में डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन हमारा बेसिक मतलब यहाँ पे है कि आप समझें कि पृथ्वी किसी वस्तु पर एक बल आरोपित करती है जब वो वस्तु ऊपर की तरफ फेंकी जाती है या ऊपर से नीचे की ओर आती है, तो पृथ्वी द्वारा जो बल लगाया जाता है उसी बल को कहते हैं गुरुत्व बल, है ना। और ये बल कार्य कहाँ पे करता है? हर एक वस्तु का एक गुरुत्व केंद्र होता है। एक क्या होता है? गुरुत्व केंद्र। ठीक उसी गुरुत्व केंद्र पर ये बल कार्य करता है। इसकी दिशा सदैव किधर होती है? पृथ्वी की ओर होती है। F is equal to M G, ये जो डायरेक्शन होगी ये सदैव पृथ्वी की ओर होगी, पृथ्वी के केंद्र की ओर आप कह सकते हैं, पृथ्वी के केंद्र की ओर ये दिष्ट होती है दिशा। तो आप समझ गए होंगे कि गुरुत्व बल क्या है। तो गुरुत्व बल की केस में आप अगर बॉडी ऊपर की तरफ फेंकते हैं तब भी वही कहानी है ना, बल की डायरेक्शन नीचे की तरफ, और अगर आप ऊपर से छोड़ते हैं नीचे तब भी वही कहानी आती है। तो यहाँ पे आप गुरुत्व बल अगर चाहें तो डिफाइन कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप ग्रेविटेशन वाले चैप्टर में इसको डिटेल में पढ़ेंगे। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि motion Under Gravity क्या होता है, मतलब गुरुत्वा अंतर्गत गति क्या है। गुरुत्व के अंतर्गत जो गति होती है गुरुत्वांतर्गत गति उसे कहते हैं, है ना। अब जब गुरुत्वांतर्गत गति हो रही है आपकी, गुरुत्व के अंतर्गत गति कर रही है बॉडी, तब वहाँ पे इक्वेशंस ऑफ मोशन किस प्रकार से शिफ्ट होगा ये आपको समझना है। तो आपने क्या पढ़ा कि v is equal to U plus A T, ये आपका है पहला इक्वेशन। आपने दूसरा पढ़ा s is equal to U T plus half A T square, ये आपका दूसरा इक्वेशन है। तीसरा आपने पढ़ा v square is equal to U square plus two A यस। लेकिन ये सभी कंडीशंस अगर हम लोग मान लें कि बॉडी हमारी कहाँ से मूव कर रही है, मूल बिंदु से नहीं मूव कर रही है, मतलब ओरिजिन पॉइंट से अगर वो नहीं मूव कर रही है, तब ये इक्वेशंस आपके शिफ्ट होते हैं, जैसा कि हमने आपको बताया है, है ना। उस कंडीशंस में ये वाला इक्वेशन थोड़ा शिफ्ट होगा, मतलब आप पाएंगे x is equal to कितना, एक्स नॉट, है ना, प्लस कितना, U T plus half A T square. और ये वाला इक्वेशन भी शिफ्ट होगा, ये जो आपका तीसरा इक्वेशन है ये शिफ्ट होता है v square is equal to U square plus two A S, मतलब आपका यक्स है, यस मतलब क्या है, यक्स है, और एस नॉट का मतलब क्या है, एक्स नॉट. तो यहाँ पे आप लिखेंगे कितना, एक्स माइनस एक्स नॉट. अगर वस्तु हमारी मूल बिंदु से चलना शुरू कर देगी तब उस कंडीशन में एक्स नॉट क्या हो जाता है, जीरो, अदरवाइज ये जीरो नहीं होता है। तो बेसिक आपने जो पढ़ा है वो मूल बिंदु से ही पढ़ा है, लेकिन अपने लेवल के अनुसार 11th में आपने ये भी जाना कि अगर वो मूल बिंदु से नहीं चलेगी तब ये सब इक्वेशंस आपके इसी तरह से होंगे। पहले वाला इक्वेशन ऐसे ही रहता है, चाहे वो हम मूल बिंदु से बोलें या फिर किसी एक पोजीशन से बोलें। तो इसको आप यहाँ पे समझ सकते हैं। फिर से रिकॉल कर दे रहा हूँ, यहाँ से अगर बॉडी चलती है एक्स नॉट से, है ना, और कैसे चलती है, पृथ्वी तल पर ही गति करे सरल रेखा में, तब ये सभी इक्वेशंस होते हैं। आपको ये बात समझनी है कि जब वस्तु पृथ्वी तल पर ही एक saral rekha me gati करती है तब ये जो इक्वेशंस हैं ये आपको मिलते हैं, मतलब ये मोशन के इक्वेशंस तब आपको मिलते हैं जब वस्तु हमारी पृथ्वी तल पर ही गति करती है, तब ये इक्वेशंस ऑफ मोशन आपको मिलते हैं। अब आपको क्या समझना है, आपको यहाँ पे ये ध्यान देना है कि जब वो Under Gravity मूव करेगी, गुरुत्व के अधीन गति करेगी, तब वहाँ पे कुछ चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। क्या आपका जो v है ये v ही रहेगा, अंतिम वेग v क्या है आपका, अंतिम वेग, ये एज इट इज रहेगा दोनों में, चाहे ये पृथ्वी तल पर हो, पृथ्वी तल पर, और इधर हम लिखते हैं गुरुत्वांतर्गत, है ना, गुरुत्वांतर्गत गति जब होगी तब v v होगा, u u होगा, लेकिन यस यच में कन्वर्ट हो जाता है। यस को हम सिंबलाइज करते हैं। यस क्या है? मतलब जो तल पर चली गई दूरी है, वस्तु जितना दूरी चलती है उसको या तो हम यस से लिखते हैं या फिर यक्स से लिखते हैं। लेकिन जब वो अपवर्ड एंड डाउनवर्ड ऐसे मूव करना स्टार्ट करती है तब हम यक्स को डिनोट करते हैं एच से, या आप कह सकते हैं यक्स डिनोट होता है किससे, यहाँ पे ये हाइट है H E I G H T, यही आपका यस भी था। मतलब सरल रेखा में यस और यक्स बराबर हैं। सरल रेखा का मतलब जब पृथ्वी तल पे होगा तब, लेकिन जब Under Gravity की बात आती है तो यस और यक्स के स्थान पे हम एच रिप्लेस करते हैं। अभी आप समझेंगे पूरी बात। और एक चीज़ और रिप्लेस होता है, आपका रेखीय त्वरण है ए, लेकिन ये रिप्लेस करना है किससे, जी से। जी आपका क्या है, गुरुत्वीय त्वरण है। गुरुत्वीय त्वरण जब किसी वस्तु पे कार्य करता है तो वो सदैव नियत होता है। मतलब अगर कोई वस्तु गुरुत्वाकर्षण के अधीन या गुरुत्वांतर्गत गति करती है तब उस समय वस्तु पर जो त्वरण कार्य करता है वही उसका गुरुत्वीय त्वरण कहलाता है, है ना। गुरुत्वीय त्वरण क्या है? जब कोई वस्तु गुरुत्वांतर्गत गति करती है तो उस पर जो त्वरण कार्य करता है उसे हम गुरुत्वीय त्वरण कहते हैं, या किसी वस्तु पर गुरुत्वीय बल के कारण जो त्वरण उत्पन्न होता है उसे गुरुत्वीय त्वरण कहते हैं। तो इस तरह से आप गुरुत्वीय त्वरण को भी बता सकते हैं। इसका भी मात्रक होता है कितना, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। इसको भी मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर में ही हम लिखते हैं, अर्थात इसका भी मात्रक वही है जो रेखीय त्वरण का है। रेखीय त्वरण को ए से लिखते हैं, गुरुत्वीय त्वरण को जी से लिखते हैं। अब जी का मान जो होता है वो ऑब्वियसली 9.8 मीटर पर सेकंड ऐसा माना जाता है, मीटर पर सेकंड स्क्वायर माना जाता है, ये जी का मान माना जाता है। लेकिन कुछ स्थानों पे जी का मान कितना मान लिया जाता है, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो ये सब तो बहुत बेसिक चीज़ें हैं, और बेसिक कवर करने का मतलब मेरा ये है कि सारी चीज़ें आपको रिमाइंड हो जाएं, क्योंकि आप इसको पढ़ चुके हैं नाइन्थ क्लास में, तो नाइन्थ टेंथ अभी आप 11th में हैं। अब आपको इक्वेशंस ऑफ मोशन लिखना है, है ना। जब वस्तु हमारी गुरुत्वाकर्षण के अधीन अर्थात गुरुत्वांतर्गत गति करेगी तब इक्वेशंस ऑफ मोशन क्या बनेंगे, ये आपको समझना है। अब दो केसेस अप्लाई होती हैं, एक जब वस्तु नीचे से ऊपर जाती है और जब एक बार ऊपर से नीचे आती है। तो यहाँ पे हमने क्या लिखा है, जब वस्तु पृथ्वी से ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंकी जाए तब, है ना, गति का समीकरण ये क्या बनेगा, ये आप यहाँ पे देखिए, आपका पहला इक्वेशन जो बनेगा, ऊपर की ओर फेंका जा रहा है, ध्यान दीजिएगा, इस तरह से वस्तु फेंकी जा रही है, तो v is equal to हो जाएगा u minus जी टी, अभी आपको हम समझाएंगे। और दूसरा क्या हो जाएगा, दूसरा आपका h is equal to U T minus half G T square, और तीसरा हो जाएगा v square is equal to U square minus two G H. यहाँ पे एक चीज़ आपको समझना है कि हमने माइनस क्यों लिया। जब आप पृथ्वी तल से ऊपर की ओर जाते हैं, पृथ्वी तल से, तो एक्चुअल में जो बल कार्य करता है उसकी दिशा नीचे की तरफ होती है। F is equal to M G जो कार्य करेगा उसकी दिशा नीचे की ओर, तो बल की दिशा में ही त्वरण कार्य करेगा। तो आप ऊपर जा रहे हैं, इसका मतलब ये कि आप जो त्वरण की डायरेक्शन है उसके विरुद्ध कार्य कर रहे हैं। मतलब ऊपर की तरफ अगर आप जाते हैं तो डायरेक्शन आपको जी के लिए निगेटिव रखना पड़ेगा, क्योंकि आप जी की डायरेक्शन के अपोजिट जा रहे हैं। आप यहाँ पे समझें, आप यहाँ से ऊपर जाते हैं तो ये तो हो गया direction of motion, direction of motion, लेकिन इस पे जो बल कार्य करता है, इस बॉडी पे जो बल कार्य करेगा उसकी डायरेक्शन किधर होगी, ये F is equal to M G की डायरेक्शन होगी। तो जो बल की दिशा है वही त्वरण की दिशा होगी, है ना। मतलब गुरुत्व बल के विरुद्ध आप जा रहे हैं, अब जी की डायरेक्शन ये है, यही जी की डायरेक्शन है जो इस पे काम कर रही है, लेकिन आप इसको पलट के लेके जा रहे हैं ऊपर की तरफ इधर। तो इसका मतलब ये हुआ कि त्वरण आपका घटेगा, त्वरण आपका घटेगा। पृथ्वी तल के समीप त्वरण का मान ज़्यादा होता है और जब हम ऊपर जाते हैं तो जी का मान निगेटिव होता है, मतलब घटेगा। इसलिए आप यहाँ पे जी के स्थान पे क्या रख सकते हैं, माइनस। तो यहाँ पे आप समझ गए होंगे कि अगर बॉडी ऊपर जाएगी तो वहाँ पे आपको ये इक्वेशन पॉजिटिव में नहीं रखना है, सारे इक्वेशंस निगेटिव में हो जाएंगे। रीज़न क्या है आपको हमने बताया, बल की डायरेक्शन जो है, गुरुत्व बल की डायरेक्शन वो नीचे की तरफ है और गति इसके विपरीत दिशा में हो रही है, ऊपर आप जा रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि आपको जी निगेटिव रखना पड़ेगा, क्योंकि गुरुत्व बल और आपके द्वारा जो गति हो रही है इन दोनों की डायरेक्शंस अपोजिट हैं, तो आपको जी पॉजिटिव में नहीं निगेटिव में रखना पड़ेगा, इसलिए कि जी उसी डायरेक्शन में रहे।
लॉजिक तो यही कहता है कि जी भी उसी डायरेक्शन में रहे। तो ऐसा करने के लिए आप यहाँ पे माइनस सिंबल यूज करेंगे, जी आपका निगेटिव रहेगा तो पूरा इक्वेशन निगेटिव हो जाएगा, पॉजिटिव से निगेटिव में कन्वर्ट हो जाएगा। इस तरह से आपका इक्वेशन मिलेगा। सीधा मतलब ये है कि अगर आप देखेंगे क्वेश्चंस में कि वस्तु हमारी पृथ्वी तल से ऊपर की ओर फेंकी जा रही है और वहाँ पे गुरुत्वीय गति के लिए हमें गति का समीकरण प्रयोग करना है, तो आप माइनस में ये इक्वेशन प्रूव करेंगे और माइनस में ही ये इक्वेशन आप लिखेंगे और इसी के आधार पे न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। अब प्रूफ का मतलब ये है कि आपने जिस तरह से इक्वेशंस ऑफ मोशन प्रूव किए हैं लीनियर में, सिमिलर उसी तरह से होता है, इसका कोई इंपॉर्टेंस है नहीं, तो इसलिए आप इस पे ध्यान ना दीजिए। आप सिर्फ ये कॉन्सेप्ट समझिए कि अगर कोई बॉडी पृथ्वी तल से ऊपर की ओर जाती है तो इक्वेशंस ऑफ मोशन ये बनेगा जो हमने लिखा है, ये पहला इक्वेशन बनेगा, ये दूसरा इक्वेशन बनेगा और ये तीसरा इक्वेशन बनेगा। इसमें जहाँ पे u प्लस ए टी वगैरह करते थे ये सब रिप्लेस होगा, जैसे हमने बताया गुरुत्वाकर्षण जब गति होती है तो वहाँ पे क्या-क्या चीज़ें रिप्लेस होती हैं, ये सब रिप्लेस करके आप माइनस सिंबल के साथ में ये क्वेश्चन लिखेंगे। लेकिन अगर वो किसी एक पॉइंट से स्टार्ट करती है, मतलब किसी एक फिक्स हाइट से चलना शुरू करती है, तो पहला वाला इक्वेशन तो एज इट इज़ रहेगा, v is equal to क्या, u माइनस जी टी। मतलब ये हमारा कहने का है बॉडी आपकी यहाँ से जा रही है, ऑलरेडी इसकी कुछ हाइट थी एच नॉट, एच नॉट से चल रही है और ये इस तरह से जा रही है। तो इस केस में आपको मिलेगा h is equal to कितना, एच नॉट प्लस कितना यू टी और आपको minus half G T square, इस तरह से लिखना है। अगर ये आपका पृथ्वी तल से ही होता तो यही इक्वेशन आता, और सिमिलरली आप कह, कह देंगे यहाँ पे क्या, v square is equal to U square minus two G और यहाँ पे कितना एच माइनस एच नॉट, ये करके आप यूज करेंगे। तो इस तरह से आप पहली केस में इक्वेशंस ऑफ मोशन लिखेंगे। अब दूसरी केस की बात कर लेते हैं। जब वस्तु पृथ्वी तल की ओर ऊपर से नीचे ऊर्ध्वाधर गति करे, मतलब सीधे सीधे ये पृथ्वी की ओर ही आ रही है, तो ये बॉडी है, इस पे बल एम जी नीचे की ओर काम करेगा, तो बल की दिशा में ही वस्तु की गति है। वस्तु की गति और बल दोनों की डायरेक्शन सेम है। अब यहाँ पे जो इक्वेशन ऑफ मोशन बनेगा ये हो जाएगा v is equal to कितना, u प्लस जी टी, और दूसरा बनेगा h is equal to U T plus half G T square, और तीसरा बन जाएगा V square is equal to U square plus two G H. ये तो बनेगा जब वस्तु एक फिक्स डायरेक्शन से ऐसे छोड़ी जाएगी, आप ऐसा मान सकते हैं। लेकिन अगर कहीं बीच से छोड़ी जा रही है, ऑलरेडी पहले इतना कवर कर चुकी है, एच नॉट से उसको छोड़ रहे हैं, तब ये इक्वेशन बनेगा v is equal to कितना, u plus जी टी, और h is equal to कितना, H naught plus U T plus half G T square. और यहाँ पे आपको मिलेगा v square is equal to U square plus two G H minus H naught, ऐसा मिल जाएगा। तो इस तरह से आप इक्वेशंस ऑफ मोशन लिख सकते हैं। बहुत इजी कॉन्सेप्ट है, आपको बस ध्यान देना है थोड़ा सा। जब वस्तु नीचे से ऊपर जाए और जब ऊपर से नीचे आए, तो आप इसको एक साधारण भाषा में समझ सकते हैं कि जब ऊपर से नीचे आएंगे, है ना, तो आप समझ लीजिए कि त्वरण बढ़ता है, ऐसा आप मान लीजिए। और जब नीचे से ऊपर जाएंगे तो त्वरण घटता है, तो इक्वेशन माइनस में चलेगा घटने वाली कंडीशन में, और बढ़ने वाली कंडीशन में प्लस में चलेगा। तो ये तो हो गया जब वस्तु हमारी गुरुत्वांतर्गत गति करती है तब इक्वेशंस ऑफ मोशन हो गए। लेकिन यहाँ पे आपको अब बताना है रिटार्डेशन के लिए गति के समीकरण क्या होंगे। रिटार्डेशन मतलब ये कि जब वस्तु का जो वेग है वो नियत दर से घट रहा है, अर्थात उसका त्वरण नियत तो है लेकिन लगातार उसका वेग एक निश्चित रेट से घट रहा है। मतलब ये कि अगर दो मीटर प्रति सेकंड है ना, पहले वाले सेकंड में कम हुआ, फिर अगले सेकंड में दो मीटर पर सेकंड कम हो गया, फिर अगले सेकंड में दो मीटर पर सेकंड कम हो गया, ये वेलोसिटी कम हो रही है। इसका मतलब ये कि वस्तु का वेग लगातार घट रहा है लेकिन नियत दर से घट रहा है, अर्थात इस कंडीशन में जो त्वरण आएगा वो नियत ही आएगा, सब में वही आएगा ए, मतलब त्वरण भी आपका यहाँ पे नियत है। क्यों? क्योंकि वस्तु का वेग नियत दर से घट रहा है और ये कंडीशन तब पैदा होगी जब वस्तु को रोकने का प्रयास किया जाएगा। तो आपने जो इक्वेशन पढ़ा था वो एक समान रूप से त्वरित वस्तु के लिए था और उसमें वस्तु का त्वरण नियत तो था लेकिन एक समान वेग से वो त्वरित थी। अब यहाँ पे एक समान वेग से वो क्या कर रही है, एक समान वेग से वो लगातार अपने वेग को कम कर रही है, एक समान दर से अपनी वेलोसिटी को घटा रही है, तब इस कंडीशन में बोला जाता है कि मंदन हो रहा है, वस्तु क्या हो रही है, अवमंदित हो रही है, मतलब स्लो डाउन हो रही है। अब धीरे धीरे करके वो रुक जाएगी। और ये कंडीशन तब उत्पन्न होती है जैसे मान लीजिए रोड पे एक कार मूव कर रही है तो ब्रेक यहाँ पे लगा, धीरे धीरे इसने अपनी वेलोसिटी कम करना स्टार्ट किया, इस पॉइंट पे आके रुक गई, यहाँ पे स्टॉप हो गया। तो क्या हुआ होगा, यहाँ पे इसकी गति में मंदन हुआ होगा कंटिन्यूअसली। और अगर ये एक समान दर से अपने वेग को कम कर रही है तो त्वरण तो नियत होगा, यही होगा, लेकिन इस कंडीशन में आपको त्वरण घटता हुआ दिखाना है, मतलब मंदन के लिए, मंदन के लिए ए का मान क्या होगा, नेगेटिव होगा। और इस स्थिति में आपको जो इक्वेशंस ऑफ मोशन मिलेगा तब क्या हो जाएगा, आपको मिल जाएगा v is equal to u minus A T और s is equal to U T minus half A T square, और आपको क्या मिलेगा, v square is equal to U T, यहाँ पे यू स्क्वायर, और आपको क्या मिलेगा, माइनस टू ए एस, क्योंकि आपका दूसरा इक्वेशन हो गया था। तो पहला इक्वेशन क्या होगा, v is equal to u minus A T, दूसरा s is equal to U T minus half A T square, और तीसरा v square is equal to U square minus two A S. यहाँ पे आप जब ये सोचेंगे कि वस्तु हमारी ऑलरेडी मूल बिंदु से नहीं यक्स नाट से चल रही थी, है ना, ये चीज़, और वो यक्स तक जाती है या कहीं भी जाके रुके उससे मतलब नहीं, यक्स नाट से वो चले, तब इस केस में रिटार्डेशन के लिए पृथ्वी तल पर इक्वेशंस ऑफ मोशन क्या बनेंगी वो भी हम यहाँ पे लिख देते हैं। वो हो जाएगा v is equal to u minus A T. पहले इक्वेशन में कोई चेंजिंग नहीं, बस यहाँ पे क्या किया गया है, अगर यहाँ पे रिटार्डेशन नहीं होता, मतलब अवमंदन नहीं होता, मंदन की स्थिति नहीं होती, तब ये सभी इक्वेशंस किस में होते, प्लस में, जो होते v is equal to u plus A T. अब यहाँ पे प्लस का मतलब ये कि वस्तु का जो वेग है वो नियत दर से बढ़ रहा है और त्वरण उसमें नियत आएगा, जरूर आएगा। नियत दर से अगर उसका वेग बढ़ेगा तो त्वरण आपका पॉजिटिव में आएगा और नियत रहेगा। लेकिन जब अवमंदित होगी, उसका वेग लगातार घटेगा और नियत दर से घटेगा, तब उस केस में भी त्वरण आपका नियत रहेगा, लेकिन त्वरण माइनस रखा जाएगा क्योंकि वेलोसिटी धीरे धीरे घट रही है। इसलिए आपका जो इक्वेशन है ये प्लस शिफ्ट हो जाता है किस सिंबल के साथ में, माइनस के साथ में, मतलब त्वरण आपका ए था, अब आप इसमें माइनस ए रखेंगे। तो इस तरह से इक्वेशन बना। अब फटाफट हम बता देते हैं, ये हो जाएगा आपका क्या, S minus S naught is equal to U T minus half A T square, या इसी को आप लिख सकते हैं एस इज इक्वल टू क्या, S naught plus U T minus half A T square. एक चीज़ ध्यान दीजिए, इसी एस को हमने यक्स लिखा था और यस नॉट को X naught plus U T minus half A T square. तो बात वही है, बस इसको हमने यस और यक्स में बस चेंज किया है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो ये आपके हो गए सेकंड इक्वेशन। अब थर्ड वाला क्या बनेगा, V square is equal to U square minus two A X के स्थान पे यहाँ पे एक्स माइनस एक्स नॉट होना चाहिए, या आप इसको V square is equal to U square minus two A S minus S naught लिख सकते हैं। मतलब ये वाला पॉइंट आपका एस नॉट से भी डिनोट किया जा सकता है। अगर ये वाला पॉइंट आपका यक्स था तो इसे यस भी मान सकते हैं यहाँ पे। इस तरह से आपका ये क्वेश्चन बन जाएगा। अब आपको एक और स्पेशल केस बता देते हैं। अगर वस्तु हमारी पृथ्वी की ओर मुक्त रूप से गिर रही है, मतलब freely fall, freely falling body हो, इसका मतलब ये कि यहाँ से उसको ऐसे मुक्त रूप से छोड़ दिया जाता है, तो ये ऐसे आएगी। और इस कंडीशन में आपको इक्वेशंस ऑफ मोशन कैसे मिलेंगे। अब अगर मुक्त रूप से ऐसे छोड़ा जा रहा है, इसका मतलब ये कि वो गुरुत्वांतर्गत गति करेगी, तो जो मोशन ऑफ इक्वेशन होगा वो किसका होगा, वो आपका गुरुत्वांतर्गत गति के लिए इक्वेशंस ऑफ मोशन होगा। मतलब ये कि आपने जो पढ़ा वो क्या पढ़ा, V square is equal to U square plus two G H, ये तो आपका थर्ड इक्वेशन है।
फर्स्ट क्या था, v is equal to u plus g t, और आपने पढ़ा h is equal to u t plus half g t square. ये फर्स्ट, ये सेकंड और ये थर्ड। ये तब का था जब वस्तु पृथ्वी की ओर आ रही है, तब इक्वेशंस ऑफ मोशन ये थे। अब अगर वो मुक्त रूप से गिरती है तो मतलब u is equal to क्या हो जाएगा, जीरो। मुक्त रूप का मतलब स्टार्ट में उसको कोई वेग दिया ही नहीं गया, ऐसे सिर्फ पकड़ के छोड़ दिया गया। अब इस कंडीशन में आपको क्या मिल जाएगा, पहला इक्वेशन जो मिलेगा इसमें u is equal to आपको जीरो रखना है। तो जब वस्तु हमारी पृथ्वी की ओर मुक्त रूप से गिरेगी तब गति का समीकरण जो बनेगा वो पहला इक्वेशन हो जाएगा v is equal to g t, ये बन जाएगा। और दूसरा इक्वेशन क्या बनेगा, h is equal to, ये वाला पार्ट आपका जीरो हो जाएगा, u is equal to zero रखेंगे तो ये वाला पूरा पार्ट क्या हो जाएगा, जीरो, और आपको मिलेगा हाफ जी टी स्क्वायर। इसी को थोड़ा सा और सॉल्व करेंगे तो आप यहाँ से निकाल सकते हैं क्या, t का मान कैसे, यहाँ से टू इधर आएगा, टू एच हो जाएगा और यहाँ से आपको मिलेगा जी टी स्क्वायर। या आप यहाँ से जब t निकालना चाहेंगे तो t is equal to आपको मिलेगा कितना, टू एच बाई जी और इतने का अंडर रूट। तो इक्वेशन तो आपका यही बनेगा। अब इसकी चेंजिंग है तो आप चेंजिंग कर ही सकते हैं। और तीसरा इक्वेशन जो बनने वाला है वो हो जाएगा v square is equal to two g h, क्योंकि अगर आप u is equal to zero रखेंगे तो यही पार्ट तो बचेगा। अब इस केस में अंतिम वेग अगर निकालना हुआ तो v is equal to आप कर सकते हैं अंडर रूट टू जी एच। इस फार्मूले का यूज बहुत जगह पे होता है न्यूमेरिकल्स में। तो उम्मीद करता हूँ कि सारे कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर किसी पॉइंट पे आपको अब भी डाउट है तो आप हमें ज़रूर कमेंट करें, पूरी तरह से उस प्रॉब्लम को हम दूर करने का प्रयास करेंगे। अगले वीडियो में आपको कुछ नई टॉपिकें मिलेंगी। यदि वीडियो आपको पसंद आया है तो आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए धन्यवाद।